नमस्कार मित्रों, प्रिय विद्यार्थियों, बंधुओं, परिजनों और जितने भी viewers मुझे देख रहे हैं वो सभी लोग, मैं खेम कुमार शर्मा स्टूडेंट्स के बहुत आग्रह पर मैंने ये वीडियो बनाया है। कमेंट लगातार आ रहे हैं कि सर थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए, तो motivation के लिए मैं आपको सबसे पहले तो ये कहूँगा कि आप सबसे पहले अपना लक्ष्य बनाइए कि आप क्या करने वाले हैं। आप जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो रीट है, चाहे थर्ड ग्रेड है, सेकंड ग्रेड है, फर्स्ट ग्रेड है, चाहे वो आप कांस्टेबल की कर रहे हैं तैयारी, चाहे पटवारी की कर रहे हैं, चाहे आर्मी की कर रहे हैं, नेवी है, एयरफोर्स है, कुछ भी व्हाटएवर। या अगर आप 11th में हैं, 10th में हैं, 12th में हैं, तब भी जो इंग्लिश ग्रामर है वो आपके बहुत काम आने वाली है। और जैसा कि आपको पता है कि इंग्लिश जो है वो एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है और हर जगह इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो आपका जो ग्रामर है वो आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो लगातार वीडियोस को वॉच करते रहें और <clears throat> comment करते रहें। सबसे पहले लक्ष्य बनाएं कि आपको करना क्या है, क्योंकि बिना लक्ष्य बनाए आप कुछ भी नहीं कर सकते। कई स्टूडेंट्स ने लक्ष्य नहीं बनाया है, कई लोग सोच रहे हैं कि बन जाएगा, कर लेंगे, कभी कर लेंगे, बनेगा, बना लेंगे। दृढ़ता रखें, लक्ष्य बनाएं और उस पर अर्जुन की तरह फोकस करें, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप लक्ष्य बना करके प्रयास करते हैं तो आपका प्रयास निश्चित रूप से सफल होगा, गारंटीड है। दूसरा है धैर्य रखें, डगमगाए नहीं। परिस्थितियां विकट रहती हैं, बदलती रहती हैं, परिस्थितियां लगातार बदलती हैं, कभी अनुकूल भी आएंगी, कभी प्रतिकूल हो जाएंगी। तो ऐसे में धैर्य रखें, धैर्य ना खोएं। तीसरा है परिश्रम। परिश्रम लगातार करना पड़ेगा आपको, और ये लगातार किया गया परिश्रम आप में बोरियत भी क्रिएट करेगा, आप में आलस्य भी लाएगा। कई बार सोचते हैं कि बहुत पढ़ रहे हैं, इतने एग्ज़ाम दे दिए हैं, सिलेक्शन हो ही नहीं रहा है, क्या करें। फिर भी परिश्रम करना ना त्यागें, क्योंकि परिश्रम ही छोड़ दिया तो फिर आप कैसे डिज़र्व करेंगे, कैसे आप उस लक्ष्य तक पहुंचेंगे, ये बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है आलस्य का त्याग। आप आलस्य को छोड़ करके अभी सोच रहे हैं कि लॉकडाउन चल रहा है, अभी तो बंद है, एग्ज़ाम पता नहीं कब होगा, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, अभी तो थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। आलस्य नहीं करें, आलस्य का त्याग करके आप परिश्रम करें, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये सही समय है तैयारी करने का। अवलोकन करें, स्वयं का अवलोकन करते रहें, सब स्वयं को एवोल्यूट करते रहें, टेस्ट सीरीज़ का यूज़ करें, खुद को एवोल्यूट करें, ये बहुत ज़रूरी है।
तो वीडियो को वॉच करें, लाइक करें और कमेंट करते रहें। मैं सभी सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने मुझे लाइक किया, पसंद किया, मेरे वीडियोस को वॉच किया। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये जो ग्रामर की क्लासेस हो रही है इसका फ़ायदा सभी विद्यार्थियों को हो सके। धन्यवाद।